हे गाइस, बहुत सारे कमेंट्स के बाद फाइनली मैं इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ, तो आशा करता हूँ आप वीडियो को एंड तक जरूर देखोगे एंड अपना जो ऑनेस्ट ओपिनियन है ना वो भी नीचे कमेंट पे बताओगे। तो आज की वीडियो में मैं चार टॉपिक को डिस्कस करूंगा। First one is why cricket players paid less money as compare to the other leagues like football, basketball etcetera. Secondly हम जानेंगे क्या है difference between franchise system versus club system में। थर्डली हम जानेंगे क्या हमें फ्यूचर में चैंपियंस लीग टी ट्वेंटी देखने को मिल सकता है या फिर नहीं। एंड फोर्थ वन हम जानेंगे what is the future of franchise cricket. देखो, क्रिकेट प्लेयर को जो कम सैलरी मिलता है ना, इसके पीछे ओनली एक रीजन रेस्पॉन्सिबल नहीं है, there are various factor इसके पीछे रेस्पॉन्सिबल है। देखो, फर्स्ट is की जैसा आपको भी पता है कि जो क्रिकेट जो है ना वो फुटबॉल की तरह ग्लोबल स्पोर्ट नहीं है। एंड अगर हम कंपैरिजन करें तो क्रिकेट की जो सबसे पॉपुलर प्लेयर है आज के टाइम में जो विराट कोहली है, एंड जो फुटबॉल इतिहास के जो सबसे पॉपुलर प्लेयर है वो है क्रिस्टियानो रोनाल्डो। अगर हम ना उन दोनों को कंपेयर करें तो ना तो देखो लास्ट मेगा ऑक्शन जो हुआ था ना, इसमें विराट कोहली को फिफ्टीन करोड़ मिला था। यस, फिफ्टीन करोड़ ऑन पेपर मिला था। I know players को और भी तरीके से मनी मिलता है, बट ऑन पेपर जो है ना, मैं ऑन पेपर ही आपको बता रहा हूँ। तो विराट कोहली को ना लास्ट मेगा ऑक्शन में फिफ्टीन करोड़ रुपीस मिला था। एंड हम अगर कंपेयर करें क्रिस्टियानो रोनाल्डो से, रिसेंटली जो रोनाल्डो के अल नसर के जो साइनिंग हुआ था ना, इसमें रोनाल्डो को एक सौ तिहत्तर मिलियन यूरो हर साल दिया जाएगा अल नसर से रोनाल्डो को। अगर आप इस मनी को इंडियन रुपी से कन्वर्ट करें ना तो वो शायद बनता है fifteen hundred crore. Yes, fifteen hundred crore plus होता है। एक तरफ फिफ्टीन करोड़ और दूसरी तरफ फिफ्टीन हंड्रेड करोड़, तो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है फुटबॉल और क्रिकेट के बीच में। देखो, फुटबॉल में इतना ज़्यादा रुपये मिलता है, इसके पीछे एक ही रीज़न है, जी हाँ, ग्लोबल रीच। फुटबॉल में ना ग्लोबल रीच बहुत ही ज़्यादा है। देखो, क्रिकेट एक रीजन स्पोर्ट्स है, कुछ रीजन में ही क्रिकेट पॉपुलर है, बट दूसरी तरफ जो फुटबॉल है ना वो दुनिया की हर एक कोने में खेला जाता है। बट अगर हम बात करें बास्केटबॉल की लीग जो nba है उसको भी साथ भी कंपेयर करें ना क्रिकेट की ipl से, तब भी हमें देखने को मिलता है कि nba की प्लेयर्स भी क्रिकेटर से ज़्यादा कमा के जाते हैं। दो हज़ार बीस की जो nba की जो ड्राफ्ट हुआ था ना, इसमें सबसे जो महंगे प्लेयर बिके थे वो था पाओलो बैंचेरो। इनको मिला था फिफ्टी मिलियन डॉलर, जो चार साल की कॉन्ट्रैक्ट था, जिसको हम अगर इंडियन रुपीस से कन्वर्ट करें ना तो लगभग चार सौ करोड़ प्लस होता है गाइस। अगर हम बास्केटबॉल से भी क्रिकेट को कंपेयर करें ना तब भी हमें बहुत ही ज़्यादा डिफरेंसेस देखने को मिलता है कि एक तरह क्रिकेट प्लेयर्स को बहुत कम सैलरी मिलता है एंड दूसरी तरफ जो अदर लीग की प्लेयर्स है ना उनको ज़्यादा मनी मिलता है। अगर हम nfl एमएलबी के साथ भी क्रिकेट को कंपेयर करें ना तब भी हमें देखने को मिलता है कि nfl एमएलबी की प्लेयर्स ज़्यादा पैसा कमा के जाते हैं as compare to cricket. But ऐसा क्यों है? फुटबॉल में तो हमें समझ में आता है कि फुटबॉल का ग्लोबल एक ऑडियंस है, बहुत ही ज़्यादा फुटबॉल पॉपुलर है, but basketball N F L N F L तो ओनली अमेरिका में पॉपुलर है, ओनली अमेरिका में खेला जाता है। Basketball America region and China, Japan वगैरह कंट्री को छोड़कर ना इतना ज़्यादा तो वो भी पॉपुलर नहीं है। एमएलबी तो ओनली अमेरिका में भी खेला जाता है, बट ऐसा क्यों है गाइस?
देखो मैं एक बार और आपको बोल रहा हूँ, इसके पीछे एक रीजन रिस्पॉन्सिबल नहीं है, there are various factor responsible है। अगर हम की फैक्टर्स को देखेंगे ना, देखो जो फ्रेंचाइजी है, जो क्लब है, वो पैसा कमाता है वेरियस फैक्टर्स से, जैसे कि एडवर्टाइजमेंट, जर्सी सेल्स, प्लेयर के ब्रांड वैल्यू से भी उनको बहुत ज़्यादा उनको हेल्प मिलता है, टिकट सेल्स, टीवी व्यूअरशिप, सब कुछ को मिलाकर ना वो क्लब या फिर फ्रेंचाइजी पैसा कमाता है। And this the key things जो पैसा कमाने के लिए एक क्लब या फिर एक फ्रेंचाइजी को मदद मिलता है। यू एस में जो टीवी देखते हैं लोग ना, जो केबल टीवी यू एस ए में देखते हैं, उनकी मंथली एवरेज प्राइस है तिरासी डॉलर, जिसको हम इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करें ना तो लगभग सिक्सटी सेवन हंड्रेड बनता है। एज कम्पेयर टू अगर इंडिया की केबल टीवी की एवरेज प्राइस को हम देखेंगे ना तो रफली फाइव हंड्रेड से कम ही होगा गाइस। मैं फाइव हंड्रेड बहुत ही ज़्यादा बोल रहा हूँ, I know, मैं फाइव हंड्रेड से ज़्यादा नहीं होगा एवरेज प्राइस। एंड दूसरी ओर जो टिकट प्राइस भी है ना वो बहुत ही ज़्यादा कम है। हम इंडिया में जो ipl है ना, टिकट प्राइस बहुत ही कम है as compare to U S A की nfl है, nba है, एम एल बी है ना, इसमें टिकट प्राइस बहुत ही ज़्यादा है as compare to Indian I P L. And also jersey sale की बात करें ना तो जर्सी सेल देखो इंडिया में इतना ज़्यादा नहीं है। मैंने यू एस ए में एक चीज़ देखा है, आप किसी भी टीम को सपोर्ट करोगे ना तो इस टीम का जर्सी आपके पास ज़रूर होगा, बट इंडिया में ऐसा नहीं है। देखो मैं भी ipl देखता हूँ, मैं बहुत सालों से ipl देखता हूँ, लेकिन मेरे पास भी आज के टाइम एक भी जर्सी नहीं है। मुझे इतना ज़्यादा अपील ही नहीं करता कि किसी टीम के जर्सी खरीदे। Not only cricket, football को देखो, मैं बाहर की लीग्स भी देखता हूँ ना तो मुझे इतना ज़्यादा अपील नहीं करता कि बाहर की लीग्स की भी मैं जर्सी खरीदूँ। बट ऐसा नहीं है कि जर्सी सेल ही नहीं होता, जर्सी सेल होता है, but most of the time जो है ना जर्सी सेल जो है वो थर्ड पार्टी ज़्यादा करता है एज कम्पेयर टू जो ऑफिशियल साइट्स है। तो इसकी वजह से ना गाइस जो एक्सपेक्टेड रेवेन्यू जो फ्रेंचाइजी क्लब एस्टिमेट करते हैं ना वो इतना ज़्यादा उनको नहीं होते हैं। मतलब बाहर की जो लीग है वो jersey sale, ticket sales, T V viewership से ज़्यादा पैसा कमाता है। एंड दूसरे हमारे इंडिया में भी देखोगे तो टीवी जो व्यूअरशिप है वो ज़्यादा तो होता है, लेकिन प्राइस है बहुत ही कम है, जर्सी सेल भी कम होता है, टिकट प्राइस भी कम है। इन सारे रीजंस की वजह से ना जो फ्रेंचाइजी जो क्लब है इंडिया में वो इतना ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पाते। तो इसकी वजह से गाइस क्रिकेटर्स को कम सैलरी मिलता है as compare to N F L, M L B etcetera all of things. I hope आपको समझ में आ चुका होगा गाइस। तो what's the difference between club versus franchise system? देखो क्लब सिस्टम जो है ना वो फॉलो किया जाता है फुटबॉल में, एंड दूसरी ओर जो फ्रेंचाइजी सिस्टम है वो हमें देखने को मिलता है क्रिकेट में। देखो अगर मैं क्लब सिस्टम के बारे में बताऊँ ना तो क्लब सिस्टम में जो टीम है वो टिपिकली ओन किया जाता है local organisation such as group of fans, a company और वेल्दी इंडिविजुअल्स। एंड आपने एक बात हमेशा नोटिस किया है कि क्लब की जो प्लेयर्स है ना वो अपनी एक क्लब के लिए बहुत ही ज़्यादा लॉयल रहता है। मतलब कि देखो क्रिकेट में क्या होता है, क्रिकेट में कोई प्लेयर डिफरेंट डिफरेंट फ्रेंचाइजी से खेलते हैं। जैसे कि राशिद खान, राशिद खान ipl में गुजरात टाइटंस से ओर से खेलते हैं, बी बी एल में एडिलेड टाइगर्स से ओर से खेलते हैं, सी पी एल सी पी एल में खेलते हैं, पी एस एल में खेलते हैं। तो फ्रेंचाइजी में क्या होता है ना, एक प्लेयर डिफरेंट डिफरेंट टीम से खेल सकते हैं। पर दूसरी ओर पी एस जी ने ओनली मेसी को ही साइन किया है तो मेसी ओनली पी एस जी की ओर से ही खेल सकता है। This is really a key factor. And club system में जो फैंस हमें देखने को मिलता है ना वो ज़्यादा लॉयल फैन हमें देखने को मिलता है as compare to franchise system.
एंड क्लब के पीछे बहुत ही एक ज्योग्राफिकल एक हिस्ट्री रहता है। एंड एडवांटेज की बात करें ना तो देखो क्लब सिस्टम में फॉलो किया जाता है प्रमोशन एंड रिलेगेशन सिस्टम को, जिसकी वजह से ना जो क्लब सिस्टम है वो बहुत ही ज़्यादा एंटरटेनिंग बन जाता है, क्योंकि आप बुरा खेलोगे तो आप आउट हो जाओगे सडनली, बट आप जितना अच्छा खेलोगे इतना आप ऊपर जाओगे, क्योंकि क्लब सिस्टम में ना फीफा ने क्लब वर्ल्ड कप भी होता है, चैंपियंस लीग होता है, बहुत सारी कुछ होता है क्लब में। क्लब मतलब आप नेशनल टीम को एक साइड रखो और क्लब टीम को एक साइड रखो, मतलब आप दोनों को सेपरेट कर सकते हो। क्लब सिस्टम इतना ज़्यादा मुझे एंटरटेनिंग एंड फैसिनेटिंग लगता है। तो दूसरे हम बात करें फ्रेंचाइजी सिस्टम के बारे में, तो फ्रेंचाइजी सिस्टम में टीम ओनर जो है ना वो ऑन किया जाता है एक प्राइवेट एंटिटी से, एंड जो टीम है टीम का कोई स्पेसिफिक लोकेशन नहीं होता है। जैसा कि क्लब सिस्टम में एक टीम का स्पेसिफिक लोकेशन होता है, मतलब कि जैसे कि एटीके मोहन बागान, मोहन बागान में बहुत एक हिस्टोरिकल, बहुत एक ज्योग्राफिकल हिस्ट्री रहा है, जिसकी वजह से एटीके मोहन बागान इस्टेब्लिश्ड हुआ है। बट दूसरी ओर फ्रेंचाइजी सिस्टम में क्या होता है ना, मतलब जो टीम है मतलब टीम का कुछ स्पेसिफिक लोकेशन नहीं होता है, एंड प्लेयर्स जो है ना वो सिलेक्ट किया जाता है ड्राफ्ट या फिर ऑक्शन सिस्टम से थ्रू से। अगर हम और इजी वे से समझे ना तो फ्रेंचाइजी सिस्टम जो देखो ना एक सीजनल सिस्टम है, मतलब कि एक सीजन वे से खेला जाता है, मतलब कि हर साल में एक मंथ या फिर दो मंथ में ही खेला जाता है। बट क्लब में हमें क्या देखने को मिलता है, क्लब में जो टीम्स है वो हर साल ही खेलते हैं, बट फ्रेंचाइजी में ओनली एक मंथ दो मंथ के लिए वो टीम बनता है, वो टीम खेलता है। एंड गाइस फ्रेंचाइजी सिस्टम में ना जो प्रमोशन रिलेगेशन सिस्टम है उसको यूज नहीं किया जाता है, मतलब कि आप ना हर एक टाइम सेम टीम को बार बार देखने को मिलेगा, मतलब कि कुछ प्रमोशन रिलेगेशन सिस्टम नहीं होता है। एंड ऑल्सो मैं एक बात मेंशन करना चाहता हूँ ना, फ्रेंचाइजी सिस्टम में ज़्यादा मतलब मनी इन्वॉल्व होता है, और क्लब सिस्टम में देखोगे ना क्लब सिस्टम में मनी भी इन्वॉल्व होता है, इसके साथ साथ लेगेसी भी इन्वॉल्व होता है। एंड एडवांटेज की बात करें ना फ्रेंचाइजी सिस्टम की, तो देखो फ्रेंचाइजी सिस्टम में ज़्यादा इनोवेशन देखने को मिलता है as compare to club system. And franchise system में ना गाइस एक प्लेयर डिफरेंट डिफरेंट लीग से खेल सकता है, जिसकी वजह से जो प्लेयर्स है उनको भी काफ़ी मदद तो मिलता है guys. So this is a true comparison between franchise system versus club system. I know बहुत सारे पॉइंट ऐसा है जिसको मैंने मिस कर दिया है, मैंने ओनली की पॉइंट्स के बारे में ही बताया, क्योंकि ज़्यादा मैं बताने लगूंगा ना तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा होगा। तो क्या आपको कुछ ऐसा पॉइंट्स पता है जो मुझे नहीं पता, तो नीचे कमेंट पे बताना गाइस। एंड मैं ऑल्सो एक और बात मेंशन करना चाहता हूँ, क्लब सिस्टम में जो प्लेयर्स है वो इंटरनेशनल मैचेस कम खेलते हैं एंड क्लब के लिए ज़्यादा लॉयल हमें देखने को मिलते हैं। एंड दूसरी ओर जो फ्रेंचाइजी सिस्टम है ना वो सीजनल सिस्टम है, वो एक मंथ या फिर दो मंथ के लिए आपको देखने को मिलता है। And only during this time ही जो प्लेयर्स है वो इंटरनेशनल मैचेस नहीं खेलते हैं, लेकिन ऑल ओवर the year वो इंटरनेशनल मैचेस खेलता है। And this is another reason जिसके वजह से जो क्रिकेटर्स को है ना वो कम सैलरी मिलता है गाइस। थर्डली हम जानते हैं क्या champions league T twenty possible है। जैसे हमें फुटबॉल में देखने को मिलता है कि चैंपियंस लीग होता है जो मतलब प्रीमियर लीग की जो बेस्ट टीम्स है, जैसे कि मैनचेस्टर सिटी, आर्सेनल, जैसे कि ला लीगा की बेस्ट टीम, सीरी ए की बेस्ट टीम्स, लीग वन की बेस्ट टीम्स, बुंडेसलीगा की बेस्ट टीम, जो मतलब कि सभी जो लीग की जो बेस्ट टीम्स है ना वो चैंपियंस लीग में हमें देखने को मिलता है एक दूसरे के साथ कॉम्पीट करने की। मतलब आप क्रिकेट के टर्म में हम अगर देखो ना तो क्रिकेट में भी चैंपियंस लीग होता था बहुत साल पहले। यस, क्रिकेट में भी चैंपियंस लीग होता था जिसमें जो ipl की जो बेस्ट टीम्स है जैसे Mumbai Indians, C S K, R C B, K K R, B B L की जो बेस्ट टीम्स है, इंग्लैंड की जो बेस्ट टीम्स है, साउथ अफ्रीका की जो बेस्ट टीम्स है, पाकिस्तान की जो बेस्ट टीम्स है, श्रीलंका की जो बेस्ट टीम्स है, वो जाके एक साथ पार्टिसिपेट करते थे एक चैंपियंस लीग में। बट क्या हमें क्रिकेट में भी देखने को मिल सकता है? तो इसका आंसर सैडली नो है गाइस। यस, आज के टाइम में पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है चैंपियंस लीग टी ट्वेंटी। अगर आपको इस टॉपिक के बारे में और भी ज़्यादा जानना चाहते हो ना तो देखो मैंने एक वीडियो बनाया है, आई बटन में जाके ज़रूर देखना गाइस। तो मैं इस वीडियो में ज़्यादा बात नहीं बताऊंगा, आप इस वीडियो को देख सकते हो। तो मैं कुछ पॉइंट को ना, हाईलाइटेड पॉइंट्स को मैं डिस्कस करना चाहता हूँ जो मैंने उस वीडियो में नहीं बताया था, आज की वीडियो में बताता हूँ। देखो आज की टाइम ना बहुत सारी फ्रेंचाइजी टीम्स है। अगर हम पैसों से देखेंगे ना तो देखो ipl की जो फ्रेंचाइजी टीम्स है वो बहुत ही ज़्यादा रिच है as compare to P S L, B B L. Indian Premier League की जो टीम है वो बहुत ही ज़्यादा रिच है। एंड इसके कारण जो देखो हमने recently South Africa twenty, international T twenty league and M L C में भी ना जो इंडियन प्रीमियर लीग की बहुत ही ज़्यादा डोमिनेंस हमें देखने को मिला। जो देखो ये साउथ अफ्रीका ट्वेंटी में जो छह टीम है ना, छह टीम का ओनर इंडियन प्रीमियर लीग की ही टीम है। सी पी एल में भी हमें इंडियन प्रीमियर लीग की टीम देखने को मिलता है, इंटरनेशनल टी ट्वेंटी लीग में भी हमें देखने को मिलता है, इनफैक्ट एम एल सी में भी हमें ipl की टीम्स देखने को मिलता है। एंड ऑब्वियसली जब चैंपियंस लीग होगा ना गाइस, तो देखो जो प्लेयर्स है ना वो ऑब्वियसली ज़्यादातर ipl की तरह झुका रहेगा। मतलब कि वो ज़्यादातर जो प्लेयर्स है जैसे कि राशिद खान वगैरह जो इंटरनेशनल प्लेयर्स है ना, वो ज़्यादातर उनका लॉयलिटी ipl के साथ ही होगा, because ipl में ना बहुत ज़्यादा पैसा होता है गाइस एंड प्लेयर्स बहुत ज़्यादा पैसा कमा के जाते हैं। And because of this reason ना जो चैंपियंस लीग टी ट्वेंटी है वो भी कैंसिल हुआ था, क्योंकि लास्ट अगर हम दो हज़ार तेरह या फिर चौदह जो last edition Champions League T twenty का हुआ था ना, अगर उसको देखोगे ना तो ज्यादातर देखो लास्ट में क्या होता था, ज्यादातर इंडियन टीम से मतलब इंडियन ipl से इधर आके खेलता था, जिसके वजह से जो इंडियन ऑडियंस है वो उसको ipl या फिर सी पी एल में कोई डिफरेंस नहीं लगा। यस, जब स्टार्ट हुआ था तो गुड इनिशिएटिव था कि हर एक जो कंट्री की जो बेस्ट टीम्स है वो आकर पार्टिसिपेट करता था, बट ज़्यादातर जो क्वालिटी प्लेयर्स था जैसे कि एबी डिविलियर्स, वो साउथ अफ्रीका की फ्रेंचाइजी लीग से ना खेलकर वो आर सी बी की ओर से खेलता था। ऐसा ही हमें सेम सिनेरियो बार बार देखने को मिलता था। यस, प्लेयर्स अपनी कंट्री की फ्रेंचाइजी लीग से ज़्यादा ना इंडियन प्रीमियर लीग की तरह ज़्यादा लॉयल था, तो इसके वजह से वो लीग भी कैंसिल हुआ। एंड यही डर आज के टाइम भी है, वो ज़्यादातर जो प्लेयर्स है ना वो इंडियन प्रीमियर लीग को ही चूज करेंगे। एंड आज के टाइम में और भी डिफरेंस नहीं रहेगा, क्योंकि देखो मुंबई इंडियंस ipl में मौजूद है, एम आई केप टाउन है, एम आई एमिरेट्स है। तो अगर आप एक चैंपियंस लीग देखोगे ना तो अगर आपको तीनों टीम देखने को मिलता है M I M I M I, तो आपके लिए भी ना थोड़ा मतलब ऑकवर्ड तो लगेगा। तो मेरे हिसाब से आज के टाइम में चैंपियंस लीग पॉसिबल नहीं है। तो क्या है आपका सोचना इस वीडियो से, जरूर नीचे कमेंट में बताना।
सो, बात करते हैं हमारी फोर्थ टॉपिक जो what the future of franchise cricket. देखो मोस्ट ऑफ थिंग मैंने अभी बताया है कि फ्यूचर क्या हो सकता है। तो देखो अभी फ्रेंचाइजी क्रिकेट ना बहुत ही चेंज होने वाला है, क्योंकि ipl के जो अभी सारी फ्रेंचाइजी है वो C P L, South Africa twenty, M L C international T twenty and शायद आने वाले English Premier T twenty league में भी हमें देखने को मिल सकता है। एंड अभी जो प्लेयर्स है ना उनको भी फुटबॉल की तरह कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है गाइस, यस ईयरली कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है फुटबॉल की तरह। एंड जो प्लेयर्स है उनको भी कहा जा सकता है कि वो इंटरनेशनल मैचेस कम खेले एंड फ्रेंचाइजी मैचेस ज़्यादा खेले। तो देखो हाल ही में एक न्यूज़ आया था कि जो ipl की जो फ्रेंचाइजी है वो सिक्स इंग्लिश प्लेयर्स को मल्टी मिलियन पाउंड डील के लिए अप्रोच तो किया है। तो देखो आने वाले टाइम में जो फ्रेंचाइजी लीग है ना वो और भी ज़्यादा बढ़ेगा, गल्फ रीजन में और भी रीजन में ना वो फ्रेंचाइजी लीग और भी ज़्यादा बढ़ेगा। तो क्रिकेट का कुछ तो डोमिनेंस देखने को मिलेगा। तो क्या है आपका सोचना है इस वीडियो से, नीचे कमेंट में ज़रूर बताना guys. Have a great day, thank you.